हेलो बच्चों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने the rays institute के यूट्यूब चैनल पर। बच्चों, हम लोग class 11th की physics पढ़ रहे हैं, जिसमें पढ़ रहे हैं chapter number 5 laws of motion. Laws of motion में बच्चों हम लोग पढ़ते पढ़ते पहुँच आए थे कॉमन फोर्सेज इन मैकेनिक्स। ठीक है, अभी हमने जस्ट इसके पिछले video lecture में शुरुआत करी थी, तो हम पहुँच चुके थे कहाँ पर, common forces in mechanics. Common forces in mechanics में हम लोगों ने पढ़ लिया था जैसे वेट, है ना, फिर उसके बाद हमने क्या पढ़ा था, वेट पढ़ा था। उसके बाद हमने पढ़ रखा था क्या, फोर्सेस, ढेर सारे फोर्सेस हमने इसमें दो फोर्सेस पढ़े थे, वेट और रिएक्शन नॉर्मल फोर्स। हमने क्या पढ़े थे बेटा, दो फोर्स पढ़े थे, एक पढ़ा था वेट, दूसरा पढ़ा था नॉर्मल या रिएक्शन फोर्स। और तीसरा हमने बताया था कि हम लोग अगले video lecture में जो पढ़ने वाले थे वो पढ़ने वाले थे क्या, टेंशन के बारे में। तो आज वो video lecture है जिसमें हम लोग क्या डिस्कस करेंगे, टेंशन के बारे में डिस्कस करेंगे। इसके पहले जस्ट पहले की video lecture में हमने डिस्कस कर रखा है दो फोर्सेस, जिसको बोलते हैं वेट, एक आपका नॉर्मल और रिएक्शन फोर्स। तो आज के इस video lecture में टेंशन हम लोग देखने वाले हैं बच्चों। तो टेंशन क्या होता है, ये भी एक टाइप का फोर्स ही होता है। क्या होता है बेटा, फोर्स होता है एक टाइप का। कैसा फोर्स होता है, आइए इसको हम लोग समझ लेते हैं। देखिए, the force exerted by the end of string, मतलब कि अगर कोई फोर्स लग रहा है किसी स्ट्रिंग, मतलब डोरी, रोप, रोप या रस्सी या चैन, against pulling force is called tension. Pulling force, pull, pull मतलब था खींचना। जो आप फोर्स लगा के, जब आप फोर्स लगा के किसी ऑब्जेक्ट को खींच रहे होते हैं, उसके अगेंस्ट अगर कोई फोर्स एक काम कर रहा है, उस पुलिंग के अगेंस्ट, चाहे आप रस्सी को खींच रहे हैं तो उसके अगेंस्ट काम करेगा, रो आप स्ट्रिंग डोरी को खींच रहे हैं उसके अगेंस्ट, या चेन किसी को भी खींच रहे हैं, तो खींचने के अगेंस्ट जो एक फोर्स काम करता है उसे हम लोग क्या बोलते हैं, टेंशन बोलते हैं। ठीक है, तो <clears throat> मैंने लिख दिया है द direction of the tension is away from the body. जो टेंशन होगा, है ना, जो तनाव होगा, वो बॉडी से दूर की तरफ, दूर होगा। क्या होगा बेटा, बॉडी से दूर होगा। ठीक है, तो ये हमने आपको टेंशन के बारे में बता दिया है। ठीक है, अब आइए कुछ डिस्कस करते हैं हम लोग इंपॉर्टेंट पॉइंट। तो प्लीज पॉज करके इसे नोट डाउन कर, नोट डाउन कर लीजिए। <coughs> एक बात बच्चों हम लोग पढ़ लेते हैं स्प्रिंग फोर्स। क्या पढ़ लेते हैं बेटा, स्प्रिंग फोर्स। एक इसमें चौथा भी है, एक पॉइंट पढ़ लेते हैं स्प्रिंग फोर्स। ठीक है, तो इसको मैं इरेज करके करूंगा क्योंकि अभी आपको डेरिवेशन की भी जरूरत पड़ेगी। छोटा सा स्प्रिंग फोर्स भी होता है, अब क्या होता है देख लेते हैं। स्प्रिंग फोर्स, Fourth number is spring force. Spring force, spring force क्या होता है? देखिए बच्चों, देखो अगर स्प्रिंग फोर्स का मतलब ये होता है, देखिए अगर किसी भी स्प्रिंग को आप अगर खींचेंगे, स्ट्रेच करेंगे, तो अपने लेंथ में जो उसके चेंज आएगा उसके अगेंस्ट एक फोर्स काम करता है, ठीक है, जिसको हम लोग बोलते हैं क्या, रेस्टोरिंग फोर्स। किस क्या बोलते हैं बेटा? रेस्टोरिंग फोर्स। उसी को बोलते हैं स्प्रिंग फोर्स। क्या बोलते हैं बेटा? स्प्रिंग फोर्स। मैंने क्या बोला कि जितनी भी स्प्रिंग है अपने लेंथ में होने वाले चेंज का क्या करती है, अपोजिशन करती है कि हमारे लेंथ, हमारे लेंथ में कोई चेंज ना की जाए, चाहे खींच करके चाहे प्रेस करके, दबा करके, ठीक है। तो क्या होता है जब आप स्प्रिंग को स्ट्रेच करते हैं या प्रेस करते हैं, उसको दबाते हैं, है ना, तो होता क्या है कि उसको अपनी इनिशियल स्टेज में लाने के लिए, जैसे आपने पकड़ के स्प्रिंग को खींचा, खींचने के बाद जैसे आप छोड़ते हैं स्प्रिंग फिर से अपनी इनिशियल स्टेट में वापस आ जाता है। तो उसको वापस लाने का काम कौन कर रहा है? एक फोर्स काम करता है जो कि आपकी खींचने के, है ना, अगेंस्ट काम करता है, जिसको बोलते हैं रेस्टोरिंग फोर्स। क्या बोलते हैं बच्चों? रेस्टोरिंग फोर्स। और उसी को हम लोग क्या बोलते हैं? स्प्रिंग फोर्स कहते हैं, ठीक है। तो आइए इसको हम लोग क्या करते हैं, लिख लेते हैं, समझ लेते हैं। तो लिखिए, every spring resist any change in its length, every spring resist, है ना, एवरी स्प्रिंग क्या बेटा, every spring resist any change in, any change in its length, its length, ठीक है, its length. This resistive force increases with, this resistive force, this resistive force increases, ठीक है, कैसे इंक्रीज करता है? With change in length, with change in length, with change in length, ठीक है। लेंथ में चेंज होने के साथ साथ ये फोर्स क्या करता है बेटा, ये भी क्या होता है, इंक्रीज करता है, ठीक है। It it's given by, it is given by, it is given by, देखिए जो आपका फोर्स होता है डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू डिस्प्लेसमेंट होता है। तो देखो एक काम करते हैं, मैं आपको इमेज के थ्रू बना के समझाता हूं, ठीक है, ध्यान से देखिएगा। जैसे मान लीजिए आपने कोई स्प्रिंग, है ना, ये है, क्लियर है बात। तो इस तरीके से है, ये सरफेस है, ठीक है, आप समझ के रखेंगे क्या बेटा, ये सरफेस है, इस पे कोई ऑब्जेक्ट रखा हुआ है, मास है एम, ठीक है, अपने ओरिजिनल लेंथ में है। अगर आपने पकड़ के इसको खींचा इस तरीके से, ये फैल गया, ठीक। तो मान लीजिए <coughs> ठीक है फैल गया, तो आप इसको मैं नीचे बना के दिखाता हूँ आपको, तो आपको ज़्यादा आसानी से समझ में आ जाएगा। ये देखिए, इसको ऐसे आपने खींचा तो ये देखिए फैल के मान लीजिए यहाँ पहुँच गया, ठीक, एम मास। तो आप देखिए ये आपका क्या है, ओरिजिनल लेंथ है। ओरिजिनल लेंथ से आप देख रहे हैं क्या हो गया, इतना स्ट्रेच हो गया। इसको मान लीजिए एक्स, क्या मान लीजिए यहाँ से यहाँ तक जो इंक्रीमेंट हो गया लेंथ में वो क्या हो गया, एक्स हो गया। तो जो आप, आपने क्या लगाया, आपने फोर्स लगा के क्या किया, इसको खींचा इधर, तो इसको वापस की वापस लाने के लिए एक फोर्स काम करता है जिसको क्या बोलते हैं हम लोग, रेस्टोरिंग फोर्स। <coughs> ठीक है, तो जो रेस्टोरिंग फोर्स होता है डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू एक्स होता है। क्या होता है बेटा, डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू एक्स। यहाँ पे मैंने माइनस लगा दिया, माइनस का मतलब ये होता है कि जिधर डिस्प्लेसमेंट हो रहा है उसके अगेंस्ट इधर क्या करता है, एक फोर्स काम करता है जिसे हम लोग क्या बोलते हैं, रेस्टोरिंग फोर्स। वो हमेशा डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू एक्स होता है। ठीक है, माइनस इतना बता रहा है कि उसके अगेंस्ट काम करता है, इस फोर्स के अगेंस्ट। तो खैर जो आपने अप्लाई किया है, तो जैसे प्रोपोर्शनलिटी हटाते हैं एक कोई ना कोई कांस्टेंट आता है जिसको बोलते हैं के, और ये जो माइनस लगा था वो माइनस लगा ही है। तो F equals to minus K X आता है, where K is constant, K is constant है ना, के क्या है बेटा, कांस्टेंट है, known as, known as, known as spring constant. क्या बोलते हैं बेटा, spring constant, known as spring constant. ठीक है, नोन एज स्प्रिंग कांस्टेंट, इस बात को आप ध्यान में रख के चलेंगे। ठीक है, स्प्रिंग कांस्टेंट बोलते हैं इसे। तो इस तरीके से क्या होता है, एक इसी को बोलते हैं स्प्रिंग फोर्स। ठीक है, क्या बोलते हैं बेटा, स्प्रिंग फोर्स इसको बोलते हैं। आई होप आपको बातें समझ में आ गई होंगी। तो please pause the video to note it down. Okay बच्चों, चलते हैं नेक्स्ट, नेक्स्ट टॉपिक पे जिसको बोलते हैं न्यूटन सेकेंड लॉ। ये सब बातें जो हम लोग पढ़ रहे थे न्यूटन फर्स्ट लॉ में पढ़ रहे थे। नाउ अब हम लोग मूव कर रहे हैं न्यूटन सेकेंड लॉ में। तो सेकेंड लॉ क्या होता है, आइए इसके बारे में जान लेते हैं। <coughs> सबको पता है बेटा कि न्यूटन सेकेंड लॉ क्या होता है। एक फोर्स होता है जिसको बोलते हैं F is equal to mass into acceleration. Force equals to mass into acceleration. ये किसने दिया था, सेकेंड लॉ ने ही दिया है। ठीक है, तो आइए इसके बारे में थोड़ा जान लेते हैं। Newton's second law, Newton's second law, अब देखिए न्यूटन सेकेंड लॉ क्या कहता है कि जो rate of change of linear momentum होता है, मैंने क्या बोला, rate of change of linear momentum होता है वो अप्लाइड फोर्स के क्या होता है, डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है। लीनियर मोमेंटम सबको पता है क्या होता है, इसको P से डिनोट करते हैं, P is equal to होता है mass into acceleration, mass into velocity, है ना। मास, मास क्या है, किसी भी ऑब्जेक्ट का जो कि वेलोसिटी, v वेलोसिटी से चल रही है, मोशन में है और उसका मास m है, तो उसका मोमेंटम क्या होगा या लीनियर मोमेंटम क्या होगा, तो मास इंटू वेलोसिटी कर देंगे तो आपको क्या मिल जाएगा, लीनियर मोमेंटम मिल जाएगा, ठीक है। तो हमने आपको बताया कि सेकेंड लॉ क्या कहता है। सेकेंड लॉ आपको यही कहता है कि जो rate of change of linear momentum है, यानी जो लीनियर मोमेंटम टाइम के साथ चेंज हो रहा है, वो क्या होता है, डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू फोर्स के होता है, ठीक है। यानी फोर्स बढ़ाएँगे तो वो भी क्या होगा, बढ़ेगा, फोर्स घटाएँगे तो भी क्या होगा, घटेगा। तो अब सिंपल सी बात है बेटा, आपको पता है कि जो आपका क्या हो जाएगा, फोर्स है directly proportional to rate of change of linear momentum, है ना, पी बोल दिया। रेट ऑफ चेंज का मतलब हो जाता है डिफरेंस, टाइम आ जाता है ना। तो अब क्या बोलेंगे, इसको डिफरेंशिएशन के फॉर्म में लिखते हैं। तो आपको पता है प्रोपोर्शनलिटी हटा देंगे तो F is equal to क्या मिल जाएगा, डी पी डी टी। और आपको पता है एक बात अच्छे से, P is equal to क्या होता है बेटा, m इंटू वी। अब यहाँ लिखेंगे F is equal to D D T of m into V. सबको पता है अच्छे से कि P is equal to क्या होता है, P is equal to होता है मास इंटू वेलोसिटी, सबको पता है, है ना। तो सिंपल सी बात है बेटा, यहाँ से m क्या है, कांस्टेंट बाहर आ जाएगा, तो F is equal to m d V d T. और पता है d V d T is equal to A is equal to क्या होता है, डी वी डी टी। बात समझ गए, ए इक्वल टू क्या होता है, डी वी डी टी। यानी कि अगर आप वेलोसिटी का डिफरेंशिएशन कर देते हैं तो क्या मिलता है, एक्सेलरेशन, या इसी को आप क्या कहते हैं, rate of change of velocity is known as what, acceleration. तो इसको हम क्या लिख सकते हैं, एक्सेलरेशन। तो एफ इज इक्वल टू निकल गया मास इंटू एक्सेलरेशन। यही है आपका second law, F is equal to M A. बात समझ गए? तो अब क्या करते हैं बेटा, फटाफट इसको लिखते चलते हैं हम लोग, ठीक है ना। फटाफट क्या कर लेते हैं, लिख लेते हैं हम लोग। ए वेक्टर लगा दो, ये भी फोर्स पे लगा दो, ठीक है। चलिए <clears throat> तो इसी हमने समझा दिया इसको, F equal to M A, यही होता है आपका क्या, सेकेंड लॉ। तो आइए हम लोग क्या करते हैं बच्चों, इसको डेफिनेशन के फॉर्म में भी लिख लेते हैं। लिखिए, the rate of change of linear momentum of a body, मैं नीचे लिख देता हूं, द rate of change of linear momentum of body, है ना, linear momentum of body is directly proportional to the, is directly proportional to the Directly proportional to the apply external force, external force applied, external force applied, जो आपने एक्सटर्नल फोर्स अप्लाई किया है, ठीक है, and it change in momentum, ठीक है। तो ये होता है कहानी, बस इतना लिख लीजिए। और यहाँ पे आप जैसा देख रहे हैं कि क्या निकल के आ रही है, वेक्टर क्वांटिटी है, तो इसकी डायरेक्शन किधर होगी, जिधर आप फोर्स अप्लाई कर रहे हैं उसी की डायरेक्शन में होगा। तो आप ये भी लिख सकते हैं, क्या लिख सकते हैं कि this change in momentum takes place, this change in momentum, this change in momentum, this change in momentum takes place, takes place in direction of, in direction of applied force, applied force, ठीक है। जो आपका ये मोमेंटम चेंज हो रहा है उसकी डायरेक्शन किधर होगी, जिधर आपने फोर्स को क्या किया है बच्चों, अप्लाई किया हुआ है, ठीक है। तो इस तरीके से हम लोग समझ सकते हैं this is the second law of motion, है ना, न्यूटन सेकेंड लॉ, ठीक है। तो please pause the video to note it down, इसको फटाफट क्या करिए, लिख लीजिए आप लोग। चलिए अब लोग आगे बातचीत कर लेते हैं Newton's third law, second law हो चुका, न्यूटन्स थर्ड लॉ बातचीत कर लेते हैं, ठीक है। न्यूटन्स थर्ड लॉ क्या कहता है बच्चों, ध्यान से समझिए। Newton's third law, Newton's third law तो ये तो बहुत फेमस है, है ना। आपसे इसमें से आधे ज़्यादा बच्चों को न्यूटन्स थर्ड लॉ पता होगा, है ना। ये क्या होता है न्यूटन्स थर्ड लॉ, है ना। एक्शन रिएक्शन कुछ याद आया बच्चों? क्लास टेंथ में भी आपने पढ़ रखा है एक्शन रिएक्शन, है ना। टेंथ नहीं नाइन्थ में आपने पढ़ रखा है एक्शन रिएक्शन, ठीक है, मोशन चैप्टर में। तो एक्शन रिएक्शन का मतलब ये होता है, सिंपल सी बात है, है ना, कि, कि किसी भी ऑब्जेक्ट, ऑब्जेक्ट में जब आप फोर्स अप्लाई करते हैं तो वो ऑब्जेक्ट आपके ऊपर भी उतनी ही क्वांटिटी में फोर्स अप्लाई करती है, बट अपोजिट डायरेक्शन में, ठीक है। तो इस तरीके से इसको किसने बताया था, न्यूटन साहब ने बताया था, इसीलिए इसको क्या बोलते हैं, न्यूटन्स थर्ड लॉ, ठीक है। तो जैसे आपका इसका ढेर सारे एग्जाम्पल है, जैसे आप समझ सकते हैं क्या, सबसे चीज़ बड़ी चीज़ आप समझ सकते हैं कि रॉकेट, रॉकेट जो उड़ता है आपका किस, किस प्रिंसिपल पर उड़ता है, ऐसी थर्ड लॉ पे, है ना। नीचे की तरफ उसने सारे आग जो निकलती है ना नीचे से, उस पूरा प्रेशर कहाँ लगाती है, नीचे की तरफ प्रेशर लगाती है। तो नीचे क्या होती है, जो अर्थ, जो एटमॉस्फेयर होता है उसको ऊपर की तरफ धक्का मार देता है अपोजिट डायरेक्शन में, है ना, उड़ जाती है वो, चलने लग जाती है, ठीक है।
और और कई एग्जाम्पल हैं आपके, है ना। तो जैसे आप नाव से उतरते हैं, है ना, नाव से जब आप बोट से उतरते हैं तो क्या होता है, बोट हल्की सी पीछे हट जाती है, एक्शन रिएक्शन, ठीक है। आपने पीछे धक्का मारा, आपको वो आगे धक्का मार दिया, बोट से उतर गए। ज़मीन पे वॉकिंग, वॉकिंग ऑन रोड, जब आप ज़मीन पे चलते हैं, सड़क पे चलते हैं, तो चलना के लिए क्या करते हैं आप, पैर से ज़मीन पर क्या लगाते हैं, प्रेशर लगाते हैं, फोर्स लगाते हैं पीछे की तरफ, और ज़मीन आपको आगे की तरफ फोर्स लगा के धक्का दे देती है, ठीक है। तो आप मोशन करने लग जाते हैं। तो ये ढेर सारे एग्जाम्पल्स हैं, तो आइए इसको लिख लेते हैं, फिर बातें हम लोग करेंगे, ठीक।
कौन?
To every action there is, to every action,
जी कौन?
to every action there is,
नहीं, हम फ़ोन पे नहीं चलाते।
there is, to every action, to every action there is always an, there is, there is always an, always an equal and, equal and opposite,
कुछ नहीं, कुछ नहीं। फिशिंग वाला था। चलो।
है ना, equal and opposite reaction, equal and opposite reaction, ठीक है। इस बात को आप समझ के चलेंगे, यही है न्यूटन्स थर्ड लॉ, ठीक है बच्चों। तो आई होप आपको सारी बातें समझ में आ गई होंगी। तो अब हम लोग इंपल्स की बात करेंगे, वो अगले video lecture में बातचीत करेंगे, तो please pause the video to note it down. Okay बच्चों, मिलते हैं अगले video lecture में। अच्छे से पढ़ाई करिए, और अगर video अच्छी लगे तो अपने फ्रेंड सर्कल में जरूर शेयर करें। अगर आप नए हैं तो इस चैनल को जरूर Subscribe करें। मिलते हैं अगले video lecture में उसी जोश के साथ। जय हिंद।